नमस्कार दोस्तों, मैं लक्ष्मण सिंह, स्वागत है आपका डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज हम डिस्कस कर रहे हैं english के सिलेबस में parts of speech. Parts of speech reet के सिलेबस में भी है और इसके अलावा अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी अपने लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Parts Of Speech जो है, सबसे पहले Parts Of Speech किसे कहते हैं? तो english में हम सेंटेंस में अलग-अलग टाइप के वर्ड्स यूज करते हैं और वो वर्ड्स के टाइप्स ही Parts Of Speech कहलाते हैं। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि सेंटेंस में यूज के बेसिस पर वर्ड्स के टाइप्स ही Parts Of Speech कहलाते हैं। ये तो एक जनरल सी डेफिनेशन हो गई। अब हम बात करते हैं सबसे पहले जो स्पीच वर्ड है, ये स्पीच वर्ड एक noun है और इसका निर्माण हुआ है स्पीक वर्ब से। स्पीक वर्ब है, स्पीक का मीनिंग होता है बोलना और इसी से शब्द बना स्पीच। स्पीच का मतलब हो गया बोली गई बात यानी कथन। कथन को ही हम कहते हैं स्टेटमेंट। कथन को ही हम कहते हैं स्टेटमेंट। स्टेटमेंट भी एक noun है और स्टेटमेंट बना है स्टेट वर्ब से और स्टेट वर्ब का मीनिंग होता है कहना या बोलना। इसका मतलब स्पीच का भी मीनिंग कथन है, स्टेटमेंट का भी मीनिंग कथन है। स्पीच स्पीक से बना है, स्टेटमेंट स्टेट वर्ब से बना है और किसी के द्वारा बोला गया स्टेटमेंट ही सेंटेंस कहलाता है। सेंटेंस की एक डेफिनेशन तो जो हम जनरली पढ़ते हैं कि sentence is a group of words, sentence is a group of words which makes complete sense. इसका मतलब शब्दों का ऐसा समूह है जो अर्थ देता हो वो सेंटेंस कहलाता है। लेकिन इसके अलावा एक डेफिनेशन हम और लेकर चलते हैं, सेंटेंस किसी के मुंह से निकला हुआ स्टेटमेंट ही होता है। तो इट, इसका मतलब हो गया हम ये भी कह सकते हैं someone's statement is called sentence. तो इसका मतलब ये समझ में आया कि स्पीच, स्टेटमेंट और सेंटेंस तीनों एक ही चीज है। तो ये जो Parts Of Speech है यही पार्ट्स ऑफ स्टेटमेंट है, यही पार्ट्स ऑफ सेंटेंस है। इसका मतलब ये सभी एक सेंटेंस के ही पार्ट्स होते हैं। तो सबसे पहले तो बात समझ में आ गई, स्पीच का मीनिंग सेंटेंस ही है, यानी किसी के मुंह से निकला हुआ स्टेटमेंट ही है और उसी स्टेटमेंट के जो अलग-अलग पार्ट्स हैं यानी अलग-अलग वर्ड्स हैं वही Parts Of Speech होते हैं। तो डेफिनेशन आपको समझ में आ गई होगी। Parts Of Speech सेंटेंस में जो वर्ड्स यूज किए जाते हैं उन यूजेस, उन वर्ड्स के टाइप्स ही क्या कहलाते हैं, Parts Of Speech कहलाते हैं। अब बात आ जाती है Parts Of Speech कौन से हैं। तो अपने पास Parts Of Speech जो जनरली हम बुक्स में पढ़ते हैं वो 8 लिखे जाते हैं। 8 तो होते हैं ट्रेडिशनल Parts Of Speech. तो सबसे पहले हम उन्हीं से शुरू करते हैं। सबसे पहला part of speech है noun. सभी ने सुन रखा है, स्टार्टिंग क्लासेज से ही अपन ये चीजें पढ़ते हैं। सेकंड जो part of speech है वो है प्रोनाउन। थर्ड जो part of speech है वो है एडजेक्टिव, ये हो गया आपका एडजेक्टिव। फोर्थ जो part of speech है वो हो गया वर्ब। अगला जो part of speech है, अगला जो part of speech है, ये चलिए noun है। अगला जो part of speech है वो हो गया आपका एडवर्ब। इससे अगला जो part of speech है ये हो गया अपना प्रेपोजिशन। अगला part of speech हो गया अपना कंजंक्शन। और लास्ट part of speech हो गया अपना इंटरजेक्शन। ये तो कहलाते हैं 8 Parts Of Speech. अब ये जो 8 Parts Of Speech है, इनके अलावा भी हम Parts Of Speech सेंटेंसेज में यूज करते हैं। Noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन के अलावा भी हम Parts Of Speech यूज करते हैं, वो है डिटर्मिनर्स और पार्टिकल्स। तो इसका मतलब टोटल मिलाकर तो अपने पास 10 Parts Of Speech आ गए, लेकिन जो ट्रेडिशन में है, जो प्रचलन में है, वो ये 8 ही चलते हैं। अब सबसे पहले बात करें noun की, तो हम सभी जानते हैं noun is a naming word. Short में यदि हम कहें तो noun क्या है? Noun is a naming word. हम सेंटेंसेज में noun का यूज करते हैं और नाम बताने वाला शब्द ही क्या होता है? noun होता है। फिर बात करें प्रोनाउन की, तो प्रोनाउन क्या करता है? प्रोनाउन noun को रिप्लेस करता है। तो हम संक्षिप्त में ये कह सकते हैं pronoun is a word which replaces a noun. इसका मतलब ऐसा शब्द जो noun को रिप्लेस करता है, तो प्रोनाउन रिप्लेसेस ए noun.
ये बात हो गई प्रोनाउन की। फिर बात आती है एडजेक्टिव की। एडजेक्टिव वो शब्द होता है जो किसी, जो किसी noun या प्रोनाउन को मॉडिफाई करता है, यानी उसकी विशेषता बताता है। तो हम ये कह सकते हैं एडजेक्टिव मॉडिफाइज ए noun और प्रोनाउन। इसका मतलब किसी noun या प्रोनाउन की विशेषता बताने वाला शब्द ही क्या होता है, एडजेक्टिव होता है। फिर बात आ जाती है वर्ब की। वर्ब की यदि फुली डेफिनेशन देखें तो verb is a word which represents an action, या फिर हम ये भी कह सकते हैं verb is a word which qualifies, sorry, which expresses an action, an occurrence and state of being. तो शॉर्ट में तो फिलहाल अपन डेफिनेशन ले लेते हैं, verb is a word which represents an action. इसका मतलब हो गया वर्ब ऐसा शब्द होता है जो किसी एक्शन को बताता है, एक्शन को रिप्रेजेंट करता है। फिर आ जाते हैं हम एडवर्ब पे। एडवर्ब नाम से स्पष्ट है, वर्ब में कुछ ऐड कर देने वाला, और वर्ब में ऐड कर देने वाला एडवर्ब है। इसका मतलब जो वर्ब की विशेषता बताता है वो एडवर्ब हो गया। तो adverb modifies, modifies a verb. Adverb वो शब्द होता है जो किसी, जो किसी वर्ब को मॉडिफाई करता है। अब हम आ जाते हैं प्रेपोजिशन पर। प्रेपोजिशन क्या है? जैसे मान लो कोई सेंटेंस बोले the book is the table, the book is the table, मान लो इतना ही सेंटेंस है, तो इसका मतलब बुक ही टेबल है। इसका मतलब बुक और टेबल दोनों एक ही चीज है। लेकिन यदि इसी सेंटेंस को ऐसे बोले the book is on the table, तो इससे समझ में आता है कि बुक और टेबल दो अलग-अलग चीजें हैं। बुक और टेबल दो अलग-अलग चीजें हैं और इन दोनों के बीच में रिलेशन बनाने के लिए हमने यूज कर लिया है ऑन। तो इसका मतलब है अब दोनों चीजों के बीच में एक रिलेशन क्रिएट हो गया। तो जो प्रेपोजिशन होता है वो रिलेशन मेकिंग वर्ड कहलाता है, यानी ये दो नाउन्स के बीच में रिलेशन क्रिएट करने का काम करता है। तो इसे हम शॉर्ट में कह देते हैं relation making word. Preposition is a relation making word, या इसे रिलेटिंग वर्ड भी अपन बोल सकते हैं।
ये हो गया अपना प्रेपोजिशन। अब बात आ जाती है कंजंक्शन की। तो कंजंक्शन दो या तो वर्ड्स को जोड़ता है या दो क्लोजेज को जोड़ता है, यानी जो छोटे सिंपल सेंटेंसेज होते हैं उनको जोड़ने का काम कंजंक्शन करता है। तो हम शॉर्ट में कह सकते हैं conjunction is a connecting word या conjunction is a linking word. ये इसकी डेफिनेशन हो गई। फिर बात आती है इंटरजेक्शंस। इंटरजेक्शन क्या होता है? इंटरजेक्शन होते हैं सडन फीलिंग एक्सप्रेसिंग वर्ड्स। हम जब कभी हमारे साथ अचानक से कोई घटना घटित होती है तो हमारे मुंह से कुछ वर्ड्स निकलते हैं जिनका कोई मीनिंग तो नहीं होता, लेकिन उनसे बोलने वाले का भाव हमें समझ में आ जाता है, तो वो कहलाते हैं अपने लिए इंटरजेक्शंस। तो इंटरजेक्शंस क्या होते हैं? सडन फीलिंग एक्सप्रेसिंग वर्ड्स होते हैं। तो इनको अपन कह देंगे interjection is a sudden feeling expressing word. Sudden feeling expressing word. तो ये तो हो गए अपने 8 Parts Of Speech जिनको हम ट्रेडिशनल Parts Of Speech बोलते हैं। इनके अलावा दो Parts Of Speech हम और ऐड करके चल रहे हैं। एक तो है डिटर्मिनर्स, डिटर्मिनर्स, और एक है अपने पास पार्टिकल्स। ये दो और अपन Parts Of Speech में ऐड करके चल रहे हैं, यानी total 10 Parts Of Speech. Determiners आप सभी जानते होंगे जो noun को डिटरमिन करने का काम करते हैं, और पार्टिकल्स जनरली जब हम फ्रेजल वर्ब्स तैयार करते हैं तो हम उनमें कोई एडवर्ब या प्रेपोजिशन वर्ब के साथ ऐड करके तैयार करते हैं, तो वही जो वर्ब के साथ जोड़े जाने वाले प्रेपोजिशंस और एडवर्ब्स होते हैं वही क्या कहलाते हैं? पार्टिकल्स कहलाते हैं। तो ये तो हो गए अपने 8 Parts Of Speech. सबसे पहले Parts Of Speech क्या होते हैं? सेंटेंस में यूज होने वाले वर्ड्स जितने भी टाइप के हैं वो सभी टाइप के वर्ड्स Parts Of Speech कहलाते हैं। मेनली कितने टाइप के वर्ड्स अपन यूज करते हैं? तो अपन 10 टाइप के वर्ड्स यूज करते हैं, इसका मतलब 10 Parts Of Speech है। 10 में से जनरली जो बुक्स में हम फॉलो करते हैं या जिनका सबसे ज्यादा यूज अपने लिए होता है वो 8 है, इसलिए ट्रेडिशनल 8 Parts Of Speech है। कौन-कौन से हैं? Noun, pronoun, adjective, verb, preposition, conjunction, interjection और एडवर्ब भी, सॉरी मैं भूल गया।
तो noun क्या होता है? Noun is a naming word. Pronoun क्या होता है? प्रोनाउन जो रिप्लेस करता है किसी noun को। एडजेक्टिव जो किसी noun या प्रोनाउन को मॉडिफाई करता है। वर्ब जो किसी एक्शन को रिप्रेजेंट करता है। एडवर्ब जो किसी वर्ब को मॉडिफाई करता है यानी वर्ब की विशेषता बताता है। प्रेपोजिशन ये एक तरह का रिलेशन मेकिंग वर्ड होता है, दो शब्दों के बीच, नाउन्स के बीच रिलेशन बनाने का काम करता है। कंजंक्शन एक तरह का कनेक्टिंग वर्ड, लिंकिंग वर्ड होता है। Interjection sudden feeling expressing word होता है। जब भी हमारे अंदर मन में अचानक से कोई भावनाएं पैदा होती हैं और वो मुंह से बाहर निकलती हैं तो जो वर्ड्स हम बोलते हैं वो इंटरजेक्शंस हैं। डिटर्मिनर्स वे शब्द जो noun को डिटरमिन करने का काम करते हैं। और पार्टिकल्स मेनली फ्रेजल वर्ब्स में जो हम प्रेपोजिशन या एडवर्ब वर्ब के साथ ऐड करके फ्रेजल वर्ब तैयार करते हैं वो होते हैं अपने पार्टिकल्स। ये तो बात हो गई Parts Of Speech कितने टाइप के हैं, कौन-कौन से हैं। अब बात आती है Parts Of Speech की दो कैटेगरीज होती हैं, दो क्लास होती हैं। तो अगला पॉइंट है अपना parts of speech. Parts of speech जो अपने पास है मेनली अपन ट्रेडिशनली फॉलो करते हैं तो एट ही लेकर चलते हैं। उन Parts Of Speech की दो क्लास होती है और ये क्लास है, एक तो open class parts of speech, एक तो open class, open class parts of speech, दूसरे होते हैं closed class parts of speech. तो सबसे पहले ये जो क्लास डिवाइड होती है ये होती है एट्रीब्यूट्स के आधार पे। ये डिवाइड होती है किसके आधार पे? एट्रीब्यूट्स के आधार पे। एट्रीब्यूट्स का मीनिंग होता है गुण, विशेषता। कुछ Parts Of Speech हैं जिनमें कुछ फिक्स विशेषताएं पाई जाती हैं और कुछ ऐसे हैं जिनमें वो विशेषताएं नहीं पाई जाती। तो सबसे पहले तो वो कौन से एट्रीब्यूट्स हैं जो क्लास बनाने के लिए जरूरी है। सबसे पहला एट्रीब्यूट है वो है नंबर। हमारे पास जो Parts Of Speech है उनमें से कुछ Parts Of Speech के नंबर होते हैं यानी वचन होते हैं। दूसरे हैं अपने पास, दूसरा जो एट्रीब्यूट है वो है जेंडर। कुछ Parts Of Speech होते हैं जिनमें जेंडर भी होते हैं, मैस्कुलिन, फेमिनिन। तीसरे हैं अपने पास स्टेट। स्टेट का मीनिंग हो गया फॉर्म। हमारे पास जो Parts Of Speech है उनमें से कुछ ऐसे हैं जिनकी फॉर्म भी होती है, स्टेट होती है। अगला है जो एट्रीब्यूट, वो है इन्फ्लेक्शन। इन्फ्लेक्शन, इन्फ्लेक्शन क्या होता है? जब भी हम किसी एक वर्ड को किसी दूसरी कैटेगरी में ले जाते हैं तो उसमें कुछ ऐड करते हैं या उसमें से कुछ हटाते हैं, तो वो हटाना या किसी शब्द में कुछ जोड़ना और उसकी कैटेगरी चेंज करना ही इन्फ्लेक्शन है। जैसे एग्जांपल के लिए मान लो वर्ड लिखा है वॉक, हम सभी जानते हैं कि वॉक वर्ब है, लेकिन इसी के साथ यदि आईएनजी ऐड कर दें तो ये वर्ब की आईएनजी फॉर्म तो बन ही गई, इसके साथ साथ ये noun का भी काम कर सकता है। जैसे एग्जांपल के लिए अपन बोलते हैं walking is a good exercise, इस सेंटेंस में जो वॉकिंग शब्द है वो noun है, सब्जेक्ट है सेंटेंस का। इसका मतलब है वॉक से शब्द बन गया वॉकिंग, वॉक था वर्ब और इसी से बन गया वॉकिंग noun. तो इसने अपनी कैटेगरी चेंज कर ली और इस कैटेगरी को चेंज करने के लिए हमें इसमें आईएनजी ऐड करना पड़ा। तो ये जो फॉर्म बन गई इस वॉक की नई फॉर्म, ये कहलाएगी इन्फ्लेक्टेड फॉर्म, यानी इसका क्या बन, क्या हो गया, इन्फ्लेक्शन हो गया। तो एक एट्रीब्यूट है इन्फ्लेक्शन। इन्फ्लेक्शन का मतलब हो गया किसी शब्द की कैटेगरी चेंज करते टाइम उसमें कुछ ऐड कर देना या उसमें से कुछ हटा देना। और पांचवा एट्रीब्यूट है डिग्री। अपने पास जो Parts Of Speech है उनमें से कुछ Parts Of Speech की डिग्रीज भी होती है। तो ये पांच एट्रीब्यूट्स हैं, इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट है ये इन्फ्लेक्शन। ऐसे Parts Of Speech जिनके नंबर होते हैं, जिनके जेंडर होते हैं, जिनकी डिग्रीज होती हैं, जिनकी स्टेट्स होती हैं और सबसे महत्वपूर्ण जिनका इन्फ्लेक्शन हो सकता है, वो तो ओपन क्लास कैटेगरी में रखे जाते हैं। तो ओपन क्लास में हम कौन से Parts Of Speech को रख सकते हैं? सबसे पहले noun. कई नाउन्स ऐसे हैं जिनमें से आप कुछ शब्द ऐड करके, सॉरी, कुछ शब्द हटा करके उनको noun से एडजेक्टिव में आप कन्वर्ट कर सकते हैं, या noun से आप उन्हें वर्ब में कुछ शब्द हटा के कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका मतलब है कि उनका इन्फ्लेक्शन होता है। नाउन्स जो होते हैं उनके नंबर भी होते हैं, उनके जेंडर भी होते हैं और उनका इन्फ्लेक्शन भी होता है। तो ये ओपन क्लास कैटेगरी के Parts Of Speech में शामिल होता है। दूसरा है एडजेक्टिव।
एडजेक्टिव जो है इनमें कुछ ऐड करके हम इनको बना देते हैं नाउन्स। एडजेक्टिव्स से क्या बनते हैं? नाउन्स बनते हैं। एडजेक्टिव्स में इनमें से एक तो ये गुण पाया जाता है, इन्फ्लेक्शन हो जाता है। दूसरा, जो एडजेक्टिव होते हैं उनके नंबर नहीं होते, जेंडर भी नहीं होते, फॉर्म भी नहीं होती, लेकिन एडजेक्टिव्स की क्या होती है? डिग्री। इसका मतलब दो एट्रीब्यूट्स पाए जाते हैं एडजेक्टिव्स में, जिसके कारण ये भी ओपन क्लास में है। तीसरे आ जाते हैं अपने पास ओपन क्लास में, तीसरा आ जाता है वर्ब। वर्ब की फॉर्म होती है, वर्ब के नंबर होते हैं, सिंगुलर वर्ब, प्लूरल वर्ब, इसका मतलब नंबर भी होते हैं। और वर्ब का भी क्या होता है? इन्फ्लेक्शन। ये जो एग्जाम्पल लिखा है ये वर्ब का ही है। ये वर्ब थी, वर्ब दूसरी कैटेगरी में चला गया, noun बन गया और इसमें हमने आईएनजी ऐड भी कर दिया, तो इसका मतलब इसका इन्फ्लेक्शन होता है। तो वर्ब भी ओपन क्लास में हम शामिल करते हैं। इसके बाद में इन तीन के अलावा अपने पास बच गया एक तो प्रोनाउन। प्रोनाउन के नंबर तो होते हैं singular number, pronouns, plural number, gender भी होते हैं मैस्क्यूलिन और फेमिनिन, यानी स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। लेकिन प्रोनाउंस का क्या नहीं होता? इन्फ्लेक्शन नहीं होता। आप किसी भी प्रोनाउन में न तो कुछ जोड़ सकते हैं और न ही कुछ हटा सकते हैं। और मैंने शुरू में ही कहा था कि यही सबसे इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट है जो Parts Of Speech में यदि होगा तो, तो वे open class parts of speech होंगे। यदि एट्रीब्यूट्स में से इन्फ्लेक्शन नहीं होगा तो वो क्लोज्ड क्लास में चले जाएंगे। इसका मतलब है कि प्रोनाउंस जो है वो ओपन क्लास के तो नहीं है। तो फिर दूसरा क्लास बनता है अपने पास वर्ड्स की कैटेगरी का closed class. Closed class, closed class जो Parts Of Speech है वो वे Parts Of Speech होते हैं जिनका एक तो इन्फ्लेक्शन नहीं होता, सबसे इंपॉर्टेंट यही है। तो प्रोनाउंस का क्या नहीं होता? इन्फ्लेक्शन नहीं होता। तो इसका मतलब क्लोज्ड क्लास में हम एक तो शामिल कर देंगे प्रोनाउन को। प्रोनाउन के बाद में अपने पास बच गए, एक तो बच गया है एडवर्ब। एडवर्ब जो होते हैं उनकी स्टेट होती है, यानी सॉरी उनकी डिग्री होती है। कुछ एडवर्ब्स हैं जिनकी क्या होती है? डिग्री होती है। और एडवर्ब्स का भी क्या होता है? इन्फ्लेक्शन होता है। कुछ एडवर्ब्स ऐसे हैं जिनमें से यदि आप लास्ट के एक दो तीन लेटर यदि हटा देते हैं तो वो क्या बन जाते हैं? एडजेक्टिव बन जाते हैं। कुछ एडवर्ब्स ऐसे भी हैं जिनसे वर्ब भी तैयार हो जाती है। इसका मतलब है कि इनमें भी एडवर्ब्स में भी दो एट्रीब्यूट्स होते हैं, एक तो उनकी डिग्री होती है और एक उनका क्या हो सकता है? इन्फ्लेक्शन हो सकता है। इसका मतलब एडवर्ब्स को भी हम किस में शामिल करेंगे?
ओपन क्लास में। ओपन क्लास कौन से हैं? जिनकी इनफ्लेक्टेड फॉर्म होती है, यानी जिनमें कुछ जोड़ सकते हैं, जिनमें से कुछ हटा सकते हैं, वो parts of speech open class category के हो गए। क्लोज्ड क्लास में ऐसे शब्द जिनमें से न तो कुछ हम जोड़ सकते हैं या न ही जिनमें से कुछ हटा सकते हैं, वो हो गए अपने क्लोज्ड क्लास। तो एक तो प्रोनाउन शामिल हो गया। अब प्रोनाउन के बाद में दूसरा आ गया प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन को आप डिफरेंट जगहों पे यूज करते हैं। जैसे टू है, टू प्रेपोजिशन का भी काम करता है, टू इन्फिनेटिव का भी काम करता है। टू प्रेपोजिशन भी है और टू इन्फिनेटिव भी है, ये दोनों ही काम करता है। जब इसको प्रेपोजिशन से इन्फिनेटिव बनाते हैं तब भी ये टू ही रहता है, इसमें से न तो कुछ हम रिमूव कर सकते हैं और न ही इसमें कुछ ऐड कर सकते हैं। टू का यूज हम फ्रेजल वर्ब तैयार करने के लिए भी करते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए look forward to, look forward to, ये एक फ्रेज बन गया, इसको फ्रेजल वर्ब भी बोलते हैं। तो इसमें भी हमने टू का यूज किया हुआ है। यहां पे जो टू है वो वर्ब का काम कर रहा है, लेकिन इसमें भी हम कुछ न तो ऐड कर सकते हैं इस टू में, न ही इसमें से कुछ हटा सकते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि टू की क्या नहीं है, इनफ्लेक्टेड फॉर्म नहीं है, इसका इन्फ्लेक्शन नहीं हो सकता। और यदि इसका इन्फ्लेक्शन नहीं हो सकता तो इसे भी हम कौन सी कैटेगरी में रखेंगे, क्लोज्ड क्लास में। तो जितने भी प्रेपोजिशंस हैं उनमें से न तो कुछ हटाया जा सकता है, न ही उनमें कुछ जोड़ा जा सकता है, इसलिए वे क्लोज्ड क्लास में रखे जाते हैं। तीसरा part Of Speech जो है वो शामिल करते हैं हम कंजंक्शन। ये आ गया कंजंक्शन। कंजंक्शंस में भी न तो हम कुछ ऐड कर सकते हैं, न ही उनमें से कुछ रिमूव कर सकते हैं। तो कंजंक्शंस भी कौन सी कैटेगरी में आ गए आपके, क्लोज्ड क्लास में, क्योंकि इनकी भी इन्फ्लेक्टेड फॉर्म नहीं होती। और लास्ट में आ जाते हैं इंटरजेक्शंस। इंटरजेक्शंस जो होते हैं उनमें भी न तो हम कुछ ऐड कर सकते हैं और न ही उनमें से कुछ रिमूव कर सकते हैं। इसका मतलब इंटरजेक्शंस की भी क्या नहीं होती, इन्फ्लेक्टेड फॉर्म नहीं होती। और यदि इन्फ्लेक्टेड फॉर्म नहीं होगी तो फिर वो भी कौन सी कैटेगरी में चले जाएंगे, क्लोज्ड क्लास में। तो Parts Of Speech को हम इन एट्रीब्यूट्स के आधार पर दो क्लास में डिवाइड करते हैं, ओपन क्लास, क्लोज्ड क्लास। सबसे इंपॉर्टेंट जो एट्रीब्यूट है वो ये वाला है, इन्फ्लेक्शन।
जिन Parts Of Speech का इन्फ्लेक्शन हो जाता है, यानी जो Parts Of Speech अपनी कैटेगरी चेंज करते टाइम अपनी फॉर्म भी चेंज कर लेते हैं, वो तो आ जाते हैं ओपन क्लास में। और जो अपनी फॉर्म चेंज नहीं कर सकते, यानी जिन शब्दों में न तो हम कुछ ऐड कर सकते हैं और न ही कुछ जिनमें से हटा सकते हैं, वो सारे आ जाएंगे closed class parts of speech. ये बात हो गई Parts Of Speech की दो क्लास है, ओपन एंड क्लोज। अब हम आगे चलते हैं Parts Of Speech में। सबसे पहले हम जो part of speech डिस्कस करने वाले हैं वो है noun. अभी अभी हमने शॉर्ट डेफिनेशंस देखी थी। Noun is a naming word, ये noun की शॉर्ट डेफिनेशन है। एक बार फिर मैं इसको रिपीट कर देता हूं, noun is a naming word. तो यह शॉर्ट डेफिनेशन हो गई कि हर नाम बताने वाला शब्द ही क्या है, noun है। Noun की डेफिनेशंस जब हम एकेडमिक लेवल पे थे, इलेवेंथ ट्वेल्थ में थे, टेंथ में थे, तब हमें पढ़ाई गई। Noun is the name of a person, place, thing, quality, action, state, feeling, idea etcetera. यह हमने noun की डेफिनेशन पढ़ी है। तो इसका मतलब है ये डेफिनेशन जो हमने पढ़ी यह हमारे एकेडमिक लेवल की डेफिनेशन थी। ये डेफिनेशन कौन से लेवल की हो गई, एकेडमिक लेवल की डेफिनेशन हो गई। और ये डेफिनेशन है क्या, noun is the name of a person, place, thing, quality, action, feeling and state. और आइडिया भी लिख देते हैं, कुछ के माइंड में ये भी आ रहा होगा। तो noun is the name of a person, place, thing, quality, action, feeling and state. ये हमारे एकेडमिक लेवल की डेफिनेशन है। इस डेफिनेशन के बेसिस पे हम नाउन्स को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक तो होते हैं वे नाउन्स जो हमें दिखाई देते हैं, यानी विजिबल कैटेगरी के नाउन्स। तो एक कैटेगरी में तो हम रख देंगे विजिबल, विजिबल नाउन्स।
विजिबल के अलावा हम इन्हें बोल सकते हैं कंक्रीट नाउन्स, कंक्रीट नाउन्स। इसके अलावा एक और नाम हम इन्हें दे सकते हैं intangible nouns, sorry tangible nouns, tangible nouns. तो एक कैटेगरी तो बन गई वे नाउन्स जो हमें दिखाई देते हैं, यानी विजिबल नाउन्स, या फिर इनको कंक्रीट नाउन्स भी कहते हैं, या फिर इनको टेंजिबल नाउन्स भी कहते हैं। इसमें अपन शामिल करते हैं ये जो नेम लिखे हुए हैं इनमें से पर्सन्स ये हमें दिखाई देते हैं, प्लेसेस ये भी हमें दिखाई देते हैं, और थिंग्स इनको भी अपन देख सकते हैं। तो ये तो कहलाएंगे विजिबल या फिर कंक्रीट या टेंजिबल नाउन्स। दूसरी कैटेगरी में हम रखते हैं जिनको हम देख नहीं सकते, केवल फील कर सकते हैं, यानी इनविजिबल। इन्हीं का नेम हो जाता है एब्स्ट्रैक्ट। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब जो भावों के रूप में होते हैं। एब्स्ट्रैक्ट का मीनिंग भाव ही होता है, जिनको हम देख नहीं सकते, केवल फील कर सकते हैं। या फिर अपन बोल सकते हैं इन्हें इनटेंजिबल नाउन्स, इनटेंजिबल नाउन्स। ये हो गए अपने दो कैटेगरी के नाउन्स अपनी एकेडमिक डेफिनेशन के बेसिस पे, विजिबल और इनविजिबल नाउन्स। कंक्रीट का मतलब होता है मूर्त, एब्स्ट्रैक्ट का मतलब होता है भाव, यानी मूर्त और भाववाचक जो noun है। टेंजिबल का भी मीनिंग होता है मूर्त यानी दिखाई देने वाले, और ये इनटेंजिबल हो गया जो दिखाई नहीं देते। अब कौन-कौन सी चीजें अपने को दिखाई नहीं देती, तो किसी में कोई क्वालिटी है, क्वालिटी को हम देख नहीं सकते, केवल फील कर सकते हैं। ऐसे ही कुछ एक्शंस भी हैं जिनको हम देख नहीं सकते, केवल फील कर सकते हैं। जैसे लाफ, लाफ का मीनिंग होता है हंसना, इसी से बन जाता है लाफ्टर यानी हंसी। हम किसी की हंसी नहीं देख सकते, दांत देख सकते हैं, हंसी को केवल हम फील कर सकते हैं। इसी कैटेगरी में हम रखते हैं फीलिंग। किसी भी फीलिंग्स को भी हम देख नहीं सकते, केवल फील कर सकते हैं, नाम से पता लग जाता है। और स्टेट, आदमी के जीवन की जो स्टेट्स होती हैं, अवस्थाएं होती हैं, जैसे बचपन है, किशोरावस्था है, वृद्धावस्था है, इनको भी हम देख नहीं सकते, फील कर सकते हैं। देख हम आदमी को सकते हैं, अवस्था को नहीं देख सकते। तो ये जो क्वालिटी, एक्शन, फीलिंग और स्टेट है, ये कौन से नाउन्स हो गए? इनविजिबल या एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स। शॉर्ट में हम इन चारों को यदि एक साथ बोलना चाहें तो हम कह सकते हैं F A Q S, feeling, action, quality and state.
इनके अलावा हम इनको ये भी कह सकते हैं फील ओनली नाउन्स, यानी ऐसे नाउन्स जिनको हम केवल फील कर सकते हैं। तो ये दो कैटेगरीज बन गई अपनी एकेडमिक लेवल की डेफिनेशन के हिसाब से। examples भी लेते हैं इनके। जैसे मान लो किसी का नेम है राम, किसी प्लेस का नेम है जयपुर, किसी थिंग का नेम है बोर्ड। ये तीनों दिखाई देने वाली चीजें, इसका मतलब ये विजिबल नाउन्स है। इसी तरह हम बात करें ऑनेस्टी, ऑनेस्टी किसी की क्वालिटी है और इसे हम देख नहीं सकते, केवल फील कर सकते हैं। इसी में आगे चलते हैं लाफ्टर। लाफ्टर का मतलब अभी मैंने बताया था हंसी, हंसी को भी हम देख नहीं सकते, फील कर सकते हैं, केवल दांत देखे जा सकते हैं। फीलिंग की बात करें तो लव, हेटर्ड, ये भी फीलिंग्स है, इनको भी देख नहीं सकते। और स्टेट की बात करें तो जैसे मान लो मैंने लिख दिया चाइल्डहुड, ये कौन सी कैटेगरी के हैं सारे? इनविजिबल कैटेगरी के, यानी एब्स्ट्रैक्ट कैटेगरी के, इनटेंजिबल कैटेगरी के नाउन्स। तो एकेडमिक लेवल की डेफिनेशन के आधार पे हमने नाउन्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया, visible, invisible. Visible persons, places और थिंग्स होते हैं। इनविजिबल में क्वालिटी आ गई, एक्शन आ गई, फीलिंग और स्टेट, ये हो गए इनविजिबल। अब बात करें हम हमारे जो कॉम्पिटिटिव लेवल की डेफिनेशन है noun की, noun की जो कॉम्पिटिटिव लेवल की डेफिनेशन है, हमने जो अभी अभी पढ़ा था ये एकेडमिक लेवल की डेफिनेशन थी। एकेडमिक लेवल की डेफिनेशन तब काम में आती है जब हम आउटसाइड द सेंटेंस, जब हम आउटसाइड द सेंटेंस किसी वर्ड को पहचानने का काम करते हैं। सेंटेंस के बाहर जब हम पहचानते हैं किसी लिखे हुए शब्द को कि वो noun है या नहीं, तो इस डेफिनेशन के आधार पर हम आइडेंटिफाई करते हैं। लेकिन जब हमें किसी सेंटेंस में कोई वर्ड अंडरलाइन करके दे दिया जाता है और पूछ लिया जाता है कि ये noun है या नहीं, तब हम इस डेफिनेशन को फॉलो नहीं करते, तब हम एक नई डेफिनेशन लेकर चलते हैं। तो एक नई डेफिनेशन noun की, और ये डेफिनेशन हम इसे कॉम्पिटिटिव लेवल भी कह सकते हैं या इसको प्रैक्टिकल लेवल की डेफिनेशन भी कह सकते हैं। तो ये हो गई प्रैक्टिकल लेवल की डेफिनेशन। प्रैक्टिकली वो हमारी जो एकेडमिक डेफिनेशन है वो फेल हो जाती है। इसका मतलब हम एक और नई चीज ऐड करते हैं। Noun is the word, noun is the word that answers, that answers who, whom and what. इसका मतलब हो गया वो शब्द जो किसी सेंटेंस में या तो हु का रिप्लाई देता हो या हुम का रिप्लाई देता हो या व्हाट का रिप्लाई देता हो, वो शब्द noun होता है, बाकी के नाउन्स नहीं होते। अब बात करें हु का जो रिप्लाई देता है वो ऑलवेज या तो noun होगा या फिर वो प्रोनाउन होगा। हु का रिप्लाई दो ही शब्द दे सकते हैं, या तो noun या प्रोनाउन। यदि प्रोनाउन नहीं है तो डेफिनेटली वो noun है। हुम का रिप्लाई भी दो ही देते हैं, या तो हुम का रिप्लाई देगा noun और या हुम का रिप्लाई देगा प्रोनाउन। तो इसका मतलब हो गया हुम का रिप्लाई देने वाले में यदि प्रोनाउन नहीं है तो वो डेफिनेटली क्या है, noun. और व्हाट का जो रिप्लाई है वो हमेशा कौन देता है, noun ही देता है। इसका मतलब वे शब्द जो हु का, हुम का या व्हाट का रिप्लाई देते हैं वे क्या होते हैं, नाउन्स होते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने लिख दिया laughter is the best medicine, laughter is the best medicine in the world. हँसी दुनिया में सबसे अच्छी दवा है। यदि इसमें अपने को अंडरलाइन करके पूछ ले कि ये व्हाट शब्द क्या है और ये वर्ल्ड शब्द क्या है और अपने को बताना है ये noun है या नहीं, तो इसकी जगह पे अपन यदि व्हाट रखते हैं तो अपना क्वेश्चन बनता है what is the best medicine in the world, दुनिया में सबसे अच्छी दवा क्या है, और इसका आंसर मिलता है लाफ्टर। इसका मतलब ये जो लाफ्टर शब्द है ये किसका रिप्लाई है, व्हाट का, तो डेफिनेटली ये क्या है, noun है। अब बात करें laughter is the best medicine in the, in the what, ये भी किसका रिप्लाई है, व्हाट का, तो ये भी क्या है अपने लिए, noun. या अब दूसरी जो डेफिनेशन है अपनी उसके हिसाब से ये किसका रिप्लाई है, वेहर का, प्लेस का। Laughter is the best medicine where, तो फिर पूरा फ्रेज आता है इन द वर्ल्ड। लेकिन laughter is the best medicine in the what, तो यहाँ पे फिर वेयर नहीं लिख सकते। ये किसका रिप्लाई आ गया, व्हाट का। व्हाट का रिप्लाई क्या होता है, हमेशा noun ही होता है। तो इन दोनों शब्दों में लिखे हुए जो वर्ड्स हैं वो दोनों व्हाट का रिप्लाई दे रहे हैं, यानी व्हाट का आंसर दे रहे हैं, तो ये दोनों ही क्या है, noun है। दूसरा सेंटेंस, मान लो मैंने कहा he went home, he went home. इस सेंटेंस में अपने को अंडरलाइन करके पूछ लेते हैं ये होम शब्द क्या है, noun है या नहीं। तो यदि अपनी पहली जो डेफिनेशन है जो अपन ने थोड़ी देर पहले करी थी उसके हिसाब से देखें तो ये किसका नेम है, प्लेस का नेम, और प्लेस का नेम क्या होता है, noun होता है। लेकिन इस डेफिनेशन के हिसाब से देखें, यदि मैं पूछूं ही वेंट what, तो प्रश्न बनता है वह क्या गया, ऐसा तो प्रश्न ही गलत है, तो इसका मतलब व्हाट का रिप्लाई तो ये नहीं है। ही वेंट हु, हु का तो दूर दूर तक इससे कोई लेन देन नहीं है। यदि मैं कहूं ही वेंट वेहर, तो फिर अपने को आंसर मिलता है होम, कि वह कहां गया, घर गया। अच्छा, वेहर का रिप्लाई जो भी होता है वो हमेशा कहलाता है एडवर्ब। जो शब्द वेहर का रिप्लाई देता है वो क्या होता है, एडवर्ब होता है। इसका मतलब इस लिखे हुए सेंटेंस में ये होम शब्द न तो व्हाट का रिप्लाई दे रहा है, न ही हु का रिप्लाई दे रहा है, और न ही ये हुम का रिप्लाई दे पाएगा। इसका मतलब है कि फिर ये noun नहीं है। यहां पर ये रिप्लाई किसका दे रहा है, वेहर का, और वेहर का जो वर्ड्स रिप्लाई देते हैं वो क्या कहलाते हैं, एडवर्ब होते हैं। यदि पिछले डेफिनेशन के हिसाब से देखें तो होम एक प्लेस का नेम है, और प्लेस का नेम क्या होता है, noun होता है। तो वो डेफिनेशन तो अपनी यहाँ सेंटेंस में आते ही एक तरह से फेल हो गई। यहां पे ये होम शब्द क्या है, एक एडवर्ब है। तो इसका मतलब है यदि कभी हमें सेंटेंस में किसी अंडरलाइन वर्ड को पहचानना हो कि वो noun है या नहीं, तो हम ये देखेंगे कि दिया गया शब्द हु का रिप्लाई दे रहा है या हुम का रिप्लाई दे रहा है या वोट का रिप्लाई दे रहा है। यदि इन तीनों में से किसी एक भी वर्ड का वो रिप्लाई देता है तो फिर वो noun है, अदरवाइज वो noun नहीं है। इसका मतलब अपनी जो ये प्रैक्टिकल लेवल की डेफिनेशन है ये अप्लाई होती है inside the sentence, inside the sentence यानी सेंटेंस के अंदर। और प्रैक्टिकल लेवल की डेफिनेशन अपनी अप्लाई होती है सेंटेंस के बाहर, जब हमें लिखे हुए वर्ड्स में आइडेंटिफाई करने हो कि इनमें से कौन से नाउन्स हैं कौन से नहीं है। अब इनके बाद एक और लेवल की डेफिनेशन अपन लेकर चलते हैं, और वो डेफिनेशन है कॉम्पिटिटिव लेवल की डेफिनेशन। यदि इनसे भी बेहतर तरीके से यदि हम किसी सेंटेंस में अपने को noun को आइडेंटिफाई करना है, पहचानना है कि noun कौन सा है कौन सा नहीं है, तो हम एक और लेवल की डेफिनेशन लेकर चलते हैं, और ये डेफिनेशन है कॉम्पिटिटिव लेवल की डेफिनेशन।
कॉम्पिटिटिव लेवल की डेफिनेशन। इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग noun वो वर्ड होता है जो या तो सेंटेंस में सब्जेक्ट का काम करता है, या सेंटेंस में ऑब्जेक्ट का काम करता है, या सेंटेंस में कॉम्प्लीमेंट का काम करता है, या किसी प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट का काम करता है, या किसी सेंटेंस में अपोजिशन का काम करता है। अब ये क्या होते हैं ये भी साथ में समझ लेते हैं। डेफिनेशन हम ऐसे लेंगे, noun is the word, noun is the word which acts as a subject of a verb, as an object of a verb, object of a verb, as a complement, an object of preposition. चलो preposition मैं शॉर्ट में लिख देता हूं, and <coughs> an apposition. ये हो गई noun की अगली डेफिनेशन कि noun वो शब्द होता है जो या तो सेंटेंस में एक वर्ब के सब्जेक्ट का काम करता है, या वर्ब के ऑब्जेक्ट का काम करता है, या वर्ब के कॉम्प्लीमेंट का काम करता है, या किसी प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट का काम करता है, या फिर अपोजिशन का काम करता है। वो शब्द क्या होता है? noun होता है। जैसे सबसे पहले बात करें अपन, किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट कौन हो सकते हैं, किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट कौन-कौन हो सकते हैं, तो english में दो ही शब्द हैं जो सब्जेक्ट हो सकते हैं, या तो कोई शब्द noun होगा या फिर वो प्रोनाउन होगा। english में सब्जेक्ट दो ही हो सकते हैं, noun और प्रोनाउन, इनके अलावा कोई सब्जेक्ट नहीं हो सकता। या तो वो प्रोनाउन है, नहीं तो फिर वो डेफिनेटली noun है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने सेंटेंस सामने लिख दिया, walking is a good exercise, walking is a good exercise. इस सेंटेंस में ये वॉकिंग क्या है?
यहां पर अपन नोटिस कर रहे हैं इज तो है इस सेंटेंस की वर्ब, और वर्ब से पहले जो आ रहा है यह है इस सेंटेंस का सब्जेक्ट। अब हमें पता है कि english में सब्जेक्ट दो ही हो सकते हैं, या तो सब्जेक्ट noun होगा या प्रोनाउन होगा। ऐसा कोई प्रोनाउन तो हमारे सामने कभी english में आया नहीं, तो इसका मतलब है डेफिनेटली ये वर्किंग शब्द क्या है, noun है। हालांकि ग्रामेटिकल टर्म में, ग्रामेटिकल शब्दों में इसे जीरंड कहा जाता है, लेकिन है ये noun ही। तो सब्जेक्ट english में दो ही हो सकते हैं, noun या प्रोनाउन। प्रोनाउन नहीं है तो फिर डेफिनेटली वो क्या है, noun है। इसके बाद में बात करते हैं हम ऑब्जेक्ट की। ऑब्जेक्ट की english में ऑब्जेक्ट भी दो ही हो सकते हैं, या तो ऑब्जेक्ट होगा कोई noun या फिर ऑब्जेक्ट होगा कोई प्रोनाउन। noun या प्रोनाउन, इन दो में से ही कोई ऑब्जेक्ट होगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने लिख दिया I like reading books. अब इस सेंटेंस में हम नोटिस करें तो ये लाइक जो है वो तो इस सेंटेंस की वर्ब है, और रीडिंग बुक्स जो है वो इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है। अब ये ऑब्जेक्ट जो है, हमें पता है कि ऑब्जेक्ट या तो noun होगा या प्रोनाउन होगा। तो ये जो ऑब्जेक्ट है ये क्या है? क्या ऐसा कोई प्रोनाउन हमारे सामने पहले कभी आया है? नहीं। इसका मतलब ये भी क्या है, noun. तो ये भी एक noun है। तो जो सब्जेक्ट का काम करे noun या प्रोनाउन हो सकता है, प्रोनाउन नहीं है तो noun है। जो ऑब्जेक्ट का काम करता है वो भी noun या प्रोनाउन होता है, यदि प्रोनाउन नहीं है तो वो भी क्या होगा, noun होगा। अब बात करते हैं कॉम्प्लीमेंट की। ये कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? तो अगला पॉइंट है अपना कॉम्प्लीमेंट। चलिए आ जाते हैं कॉम्प्लीमेंट पे। कॉम्प्लीमेंट क्या है और कॉम्प्लीमेंट कौन-कौन से शब्द हो सकते हैं? तो english में कॉम्प्लीमेंट तीन शब्द हो सकते हैं। या तो कॉम्प्लीमेंट कोई noun होगा, या फिर कॉम्प्लीमेंट कोई प्रोनाउन भी हो सकता है, और या फिर कॉम्प्लीमेंट होगा कोई एडजेक्टिव। ये तीन ही शब्द हैं जो क्या हो सकते हैं, कॉम्प्लीमेंट हो सकते हैं। कॉम्प्लीमेंट होता क्या है? जैसे सेंटेंस लिख दिया मैंने, Ram is a famous singer.
Ram is a famous singer. इस सेंटेंस में ये इज जो है ये एक लिंकिंग वर्ब है। अब ये लिंकिंग वर्ब क्या होती है? ऐसी वर्ब जो किसी एक्शन को रिप्रेजेंट नहीं करती। जैसे इस सेंटेंस में राम एक फेमस सिंगर है, तो राम कोई काम कर रहा है, कोई एक्शन कर रहा है, नहीं कर रहा, तो इसका मतलब है इस सेंटेंस में एक्शन हो ही नहीं रहा। जो वर्ब एक्शन को रिप्रेजेंट करती है वो तो हमेशा कहलाती है मेन वर्ब, जिसको अपन एमवी बोल देते हैं। जो वर्ब किसी एक्शन को बताती है वो तो कहलाती है मेन वर्ब। अच्छा, मेन वर्ब के मीनिंग को पूरा करने में जो वर्ब हेल्प करती है वो क्या होती है? Helping verb. जैसे अपन इज, आर, एम ये शब्द जो जोड़ते हैं, जब ये मेन वर्ब के साथ जुड़ेंगे तभी ये हेल्पिंग वर्ब कहलाएँगे। यदि इज, आर, एम अकेले यूज होते हैं तो वो किसकी मदद करेंगे? उनके सामने कोई है ही नहीं हेल्प करने के लिए। यदि मेन वर्ब नहीं होगी तो हेल्पिंग वर्ब हो ही नहीं सकती, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब तभी यूज होती है जब मेन वर्ब आती है। यदि मेन वर्ब ही नहीं होगी तो हेल्पिंग वर्ब किसकी हेल्प करेगी? तो इसका मतलब है कि एक्शन को रिप्रेजेंट करने वाली वर्ब मेन वर्ब है। मेन वर्ब की मीनिंग पूरा करने में जो वर्ब मदद करती है, हेल्प करती है, वो हेल्पिंग वर्ब होती है। उन दो के अलावा यदि किसी सेंटेंस में ये वर्ब आ गई जिसमें एक्शन नहीं है, एक्शन नहीं है तो मेन वर्ब तो ये हो नहीं सकती, तो फिर क्या है? क्या ये हेल्पिंग वर्ब है? नहीं। यदि ये हेल्पिंग वर्ब होती तो इसके साथ मेन वर्ब भी होती। यदि मेन वर्ब नहीं है तो हेल्पिंग वर्ब का भी कोई काम नहीं है। तो फिर जो वर्ब आएगी उसे हम एक नया नाम देंगे, लिंकिंग वर्ब। लिंकिंग वर्ब वो वर्ब होती है जो किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट को कॉम्प्लीमेंट के साथ जोड़ती है। लिंकिंग वर्ब वो वर्ब होती है जो किसी सब्जेक्ट को कॉम्प्लीमेंट के साथ जोड़ती है। ये सब्जेक्ट है, इसका ये कॉम्प्लीमेंट है, इन दोनों को जोड़ने का काम कर रही है कौन सी वर्ब? लिंकिंग वर्ब। तो ये लिंकिंग वर्ब है। लिंकिंग वर्ब को नॉन एक्शन मेन वर्ब कहा जाता है। नॉन एक्शन मेन वर्ब ये भी कहा जाता है इसको। लिंकिंग वर्ब के बाद हमेशा कॉम्प्लीमेंट आता है। लिंकिंग वर्ब के बाद हमेशा क्या आता है? कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट क्या करता है? यह हमेशा सब्जेक्ट की विशेषता बताता है, यानी सब्जेक्ट को मॉडिफाई करता है, क्वालिफाई करता है। इसका मतलब कॉम्प्लीमेंट वह वर्ड या वर्ड्स का ग्रुप होता है जो सेंटेंस में सब्जेक्ट के बारे में या ऑब्जेक्ट के बारे में जानकारी देता है, यानी सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई करता है, वही क्या कहलाता है? कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट किसके बाद आता है? जनरली लिंकिंग वर्ब के बाद आता है। जो कॉम्प्लीमेंट सब्जेक्ट के बारे में बताता है वो तो कहलाता है सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट।
वो तो कौन सा कॉम्प्लीमेंट कहलाता है? Subjective complement. और जो कॉम्प्लीमेंट किसी ऑब्जेक्ट के बारे में जानकारी देता है वो हो जाता है ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट। इसका भी एक एग्जांपल देख लेते हैं अपन। जैसे ये वाला सेंटेंस है, दे मेड मी कैप्टन। इस सेंटेंस में यदि हम देखें तो ये जो मे-, मेड है ये मेन वर्ब है, और मेन वर्ब के साथ हमेशा आता है ऑब्जेक्ट, क्योंकि अभी अभी हमने पढ़ा था कि लिंकिंग वर्ब के जस्ट बाद आने वाला तो कॉम्प्लीमेंट होता है, और मेन वर्ब जहां आती है उसके बाद आने वाला ऑब्जेक्ट होता है। तो फिर ये वर्ड क्या है? ये वाला सब्जेक्ट हो गया। इसका मतलब इस सेंटेंस में सब्जेक्ट है, एक मेन वर्ब भी है, एक्शन हो रहा है इसमें, और मेन वर्ब के जस्ट बाद ये ऑब्जेक्ट दे रखा है। तो फिर ये क्या है? उन्होंने मुझे बनाया। अब मुझे क्या बनाया उन्होंने? कैप्टन। इसका मतलब है ये इस मी की विशेषता बता रहा है कैप्टन शब्द। मुझे क्या बनाया? कैप्टन। तो इसका मतलब है ये कैप्टन क्या है? कॉम्प्लीमेंट है। और ये कॉम्प्लीमेंट किसके बारे में जानकारी दे रहा है? ऑब्जेक्ट के बारे में। जो कॉम्प्लीमेंट ऑब्जेक्ट के बारे में जानकारी देता है वो क्या होता है? Objective complement. तो कॉम्प्लीमेंट दो टाइप के हो गए, सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट और ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट। सब्जेक्टिव वो होते हैं जो सब्जेक्ट के बारे में जानकारी देते हैं, और ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट वो होते हैं जो ऑब्जेक्ट के बारे में हमें जानकारी देते हैं। तो ये बात हो गई कॉम्प्लीमेंट क्या होते हैं। अब हमने अभी लिखा था कि कॉम्प्लीमेंट तीन वर्ड हो सकते हैं, noun भी कॉम्प्लीमेंट हो सकता है, प्रोनाउन भी हो सकता है और एडजेक्टिव भी हो सकता है। noun कैसे? जैसे यही, ये पूरा का पूरा जो फ्रेज है ये noun ही है, तो इसका मतलब noun कॉम्प्लीमेंट हो सकता है। प्रोनाउन, कई सेंटेंसेज अपन लिख सकते हैं, ऐसे लिखते हैं this is Ram, generally spoken में इनका यूज करते हैं, खुद के बारे में बताते हैं दिस इज राम। तो यहाँ पे जो राम शब्द है वो इस इज वर्ब का कॉम्प्लीमेंट है, और इज वर्ब यहाँ पे क्या है? लिंकिंग वर्ब। क्यों? क्योंकि ये अकेले ही यूज हो रही है, किसी एक्शन को नहीं बता रही। इसको आप मेन वर्ब बोल तो सकते हैं, लेकिन कैसी main verb? Non action main verb, और वही होती है लिंकिंग वर्ब। तो इसका मतलब ये कॉम्प्लीमेंट है और ये noun है। कई बार ऐसे भी बोल देते हैं इट इज ही, फिर इस ही के बारे में आगे कोई सेंटेंस अपने को दे देते हैं। तो यहां पे इस इज वर्ब का कॉम्प्लीमेंट कौन है? ही, ये प्रोनाउन है। तो इसका मतलब प्रोनाउन भी हो सकता है कॉम्प्लीमेंट। एडजेक्टिव की बात करें तो जैसे मैंने लिख दिया ही इज ऑनेस्ट, इस सेंटेंस में जो ऑनेस्ट वर्ड है वो एक एडजेक्टिव है और ये इस लिंकिंग वर्ब का क्या है, कॉम्प्लीमेंट है। तो इसका मतलब है कॉम्प्लीमेंट एडजेक्टिव भी हो सकता है, तो कॉम्प्लीमेंट noun भी हो सकता है, कॉम्प्लीमेंट प्रोनाउन भी हो सकता है, कॉम्प्लीमेंट एडजेक्टिव भी हो सकता है। यदि कोई दिया हुआ कॉम्प्लीमेंट एडजेक्टिव भी नहीं है, प्रोनाउन भी नहीं है, तो फिर एक ही ऑप्शन बचता है अपने पास, वो क्या होगा, noun होगा। जैसे एग्जांपल के लिए मैंने लिख दिया I am a student. इस लिखे गए सेंटेंस में यदि हमें पूछ ले कि ए स्टूडेंट क्या है, तो ये कॉम्प्लीमेंट है। अच्छा, हमें यह भी पता है कि कॉम्प्लीमेंट noun हो सकता है, प्रोनाउन हो सकता है, एडजेक्टिव हो सकता है। ये प्रोनाउन तो नहीं है। फिर बात करते हैं एडजेक्टिव की, तो एडजेक्टिव्स के पहले आर्टिकल्स नहीं लगते, तो ये एडजेक्टिव भी नहीं है, इसका मतलब ये noun है। तो तीन बातें हो गई अपनी। noun वो शब्द होता है जो या तो सेंटेंस में सब्जेक्ट का काम करता है, या ऑब्जेक्ट का काम करता है, या कॉम्प्लीमेंट का काम करता है। अब चौथा आ जाता है अपना an object of preposition. An object of preposition, an object of preposition. Preposition का ऑब्जेक्ट, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट भी दो हो सकते हैं, या तो noun या प्रोनाउन। जैसे एग्जांपल के लिए one of them is, one of them will help you. इस सेंटेंस में यदि नोटिस करें हम, चलो मैं दोबारा लिख देता हूं। इस सेंटेंस में हम नोटिस करें तो ये ऑफ जो है वो एक प्रेपोजिशन है, और प्रेपोजिशन के जस्ट बाद जो वर्ड आता है वो होता है प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट जो है वो दो ही हो सकते हैं, या तो noun होगा या प्रोनाउन होगा। ये जो हमें दिख रहा है ये सभी पहचान सकते हैं, ये प्रोनाउन है।
ये क्या है? प्रोनाउन। जैसे एक और एग्जांपल मैंने लिख दिया, one of these students, one of these students will participate, will participate in the tournament. ये मान लो सेंटेंस आ गया। इस सेंटेंस में यदि नोटिस करें तो ऑफ क्या है? एक प्रेपोजिशन है। अच्छा, प्रेपोजिशन के बाद जो आता है वो क्या होता है? प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होता है। ये भी ऑब्जेक्ट है। अब प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट दो ही चीजें हो सकती हैं, या तो होगा noun या होगा प्रोनाउन। तो ये noun तो, सॉरी, ये प्रोनाउन तो है नहीं, इसका मतलब ये क्या है? noun. तो हम ऐसे भी इसको पहचान सकते हैं। तो noun कौन सा वर्ड होता है? जो किसी सेंटेंस में वर्ब के सब्जेक्ट का काम कर लेता है, वर्ब के ऑब्जेक्ट का काम कर लेता है, वर्ब के कॉम्प्लीमेंट का काम कर लेता है, या फिर किसी प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट का काम कर लेता है, वो शब्द noun होता है। और पांचवी व अंतिम चीज, ऐसा शब्द जो अपोजिशन का काम करता है, जो किसका काम करता है? अपोजिशन का काम करता है, वो भी क्या होता है? noun ही होता है। अब अपोजिशन क्या है? जैसे मान लो मैंने लिख दिया Ram my best friend is coming today. इस सेंटेंस में यदि हम नोटिस करें तो राम की विशेषता बताने के लिए हमने एक और शब्द यूज किया है, my best friend. My best friend ही कौन है? राम। तो किसी noun के बारे में जो अतिरिक्त जानकारी देने के लिए अपन वर्ड जोड़ते हैं, यानी एक और noun उसी noun की जानकारी देने के लिए हम ऐड करते हैं, उसी को क्या कहते हैं हम? अपोजिशन कहते हैं। इसको noun इन अपोजिशन कहा जाता है। तो ये शब्द भी क्या है? noun है, ये एक अपोजिशन हो गया। तो ये हो गई noun की तीन डेफिनेशंस। पहली एकेडमिक लेवल की definition, noun is the name of a person, place, thing, quality, action, state and idea. दूसरी डेफिनेशन जो हम सेंटेंस में अप्लाई करके चलते हैं, वो डेफिनेशन हमने पढ़ी, noun is the word that answers who, what and whom. जो व्हाट का, हु का या हुम का रिप्लाई दे दे, वो शब्द ही क्या होता है? noun. और तीसरी डेफिनेशन जो हमने अभी ली है, noun वो वर्ड होता है जो सब्जेक्ट के रूप में काम करता है, ऑब्जेक्ट के रूप में काम करता है, कॉम्प्लीमेंट के रूप में काम करता है, या प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट का काम करता है, या फिर अपोजिटिव के रूप में, अपोजिशन के रूप में काम करता है। इसको अपोजिटिव भी बोल सकते हैं अपन, अपोजिटिव। तो जो इनका काम करता है वही वर्ड क्या होता है, noun होता है। ये तो बात हो गई noun की डेफिनेशंस की। अब चलते हैं हम noun के टाइप्स पर। तो noun के जो टाइप्स हैं वो अपन अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। इस क्लास में हमारा संक्षिप्त इंट्रोडक्शन हो गया Parts Of Speech का, साथ में हमने noun टॉपिक स्टार्ट कर दिया जिसकी जो डेफिनेशंस है अलग-अलग लेवल्स पर वो हमने डिस्कस किए। बाकी के noun के जो पार्ट्स हैं वो हम लेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू।